आज हम आपको बताएंगे टीएमसी सांसद की मिमिक्री मामले में गरमाई सियासत की पूरी कहानी। यह घटनाक्रम मंगलवार को संसद की सीढ़ियों पर विपक्ष के विरोध प्रदर्शन के दौरान देखने को मिला था। तभी तृणमूल कांग्रेस नेता कल्याण बनर्जी ने उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ का मजाक उड़ाते हुए उनकी मिमिक्री की थी। इस दौरान राहुल गांधी, प्रमोद तिवारी समेत विपक्ष के कई बड़े नेता मौजूद रहे। इस मुद्दे पर हंगामे की वजह से राज्यसभा का कामकाज ठप रहा, जिसके बाद पूरे देश में सियासत ने तूल पकड़ लिया। बयानों और पलटवारों का दौर शुरू हुआ, जिस पर आरोपी टीएमसी सांसद ने सफाई देते हुए कहा कि मिमिक्री करना एक कला है, मेरा मकसद उपराष्ट्रपति का अपमान करना नहीं था। अभी कुछ दिन पहले ही उपराष्ट्रपति ने दुख व्यक्त करते हुए कहा था कि लोग मेरी रीढ़ की हड्डी को तय कर लेते हैं कि मैं किसके सामने कितना झुकता हूं, जिसके बाद भी उनका ये अपमान होने से पूरा पक्ष और सभापति खुद भी विपक्षी सांसदों के इस असंसदीय कारनामे से बेहद नाखुश हैं। इस घटना पर उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने नाराजगी जताते हुए कहा कि गिरावट की सीमा होती है, मैं ईश्वर से प्रार्थना करता हूं कि उन्हें सद्बुद्धि आए। इसी बीच सपा सांसद जया बच्चन का बयान आया है। उन्होंने कहा कि सभापति किसी की बात नहीं सुन रहे हैं और चिल्लाए जा रहे हैं। वो अपनी बात रखने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन उनकी बात कोई सुन ही नहीं रहा है। राज्यसभा स्पीकर जगदीप धनखड़ ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर एक ट्वीट किया, जिसमें उन्होंने कहा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का टेलीफोन आया। उन्होंने कुछ सांसदों की कल संसद परिसर में घृणित नौटंकी पर बहुत दुख व्यक्त किया है। उन्होंने मुझे बताया कि वह पिछले 20 वर्षों से इस तरह के अपमान सहते आ रहे हैं, लेकिन यह तथ्य कि भारत के उपराष्ट्रपति जैसे संवैधानिक पद के साथ और वह भी संसद में ऐसा हो सकता है, दुर्भाग्यपूर्ण है। मैंने उनसे कहा, प्रधानमंत्री जी, कुछ लोगों की हरकतें मुझे रोक नहीं पाएंगी। मैं अपना कर्तव्य निभा रहा हूं और हमारे संविधान में निहित सिद्धांतों को कायम रख रहा हूं। इस मामले पर राष्ट्रपति ने भी दुख व्यक्त किया है। आपको यह भी बता दें कि संसद की सुरक्षा में सेंध मामले को लेकर जारी हंगामे में दो और सांसदों पर गाज गिरी है। इस पर लोकसभा और राज्यसभा के 143 सांसदों का निलंबन हो चुका है। ऐसे में सवाल उठता है कि इतनी तादाद में सांसदों का निलंबन उनकी गलतियों का ही परिणाम है या फिर लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर सत्ता की कोई नई चाल है। आप इस बारे में क्या सोचते हैं? कमेंट सेक्शन में हमें अपनी राय जरूर लिखें और देखते रहें KKD News. आज हम आपको बताएंगे टीएमसी सांसद की मिमिक्री।